जीवन में समस्याओं का दौर खत्म होना चाहिए। अब हमें सत्य का ज्ञान प्राप्त होना चाहिए। दुख, दर्द और गमों से छुटकारा मिलना चाहिए। अब हमें खुशियां ही खुशियां और जीवन में शांति मिलनी चाहिए। हमारे कार्यक्रम से प्यार है तो अभी सब्सक्राइब करना चाहिए। मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के हमारे सभी प्रबुद्ध नवीन दर्शकों, स्वागत है आप सभी का जन्म kundali vishleshan के इस विशेष कार्यक्रम में। मैंने कई लोगों को देखा अपनी जिंदगी में जो सब कुछ पाया और बहुत सारी चीजें उन्होंने खो दी। खोने में ऐसे भी लोगों को देखा है जिन्होंने अपनी पत्नी का मंगलसूत्र तक गिरवी रख दिया या उसे बेच दिया। फिर वो भगवान से कहते हैं कि अब तो मेरे पास कुछ भी नहीं है भगवान खोने को। तो एक गुरु ने कहा कि बेटे, सब कुछ वापस पा लेने का जज्बा और जुनून, कॉन्फिडेंस, उम्मीद, वो मत खोना। जब वो खो दी तो कुछ भी नहीं बचेगा। इसलिए अगर इंसान अपनी जिंदगी में, अगर आप लोगों में से कुछ लोग, कुछ लोगों को लगता है कि उनका डाइवोर्स हो चुका है, उनके बच्चे नहीं हैं, या रुपए पैसे में घाटा हो चुका है, बिजनेस लॉस में चला गया है, जॉब छूट गई है, कुछ ऐसी अनहोनी घटनाएं हमारे साथ हो गई है, हम जिंदा हैं, सब कुछ कर सकते हैं। याद रखिएगा, उम्मीद कभी नहीं खोनी चाहिए इंसान को। वक्त कभी भी हमेशा खराब ना चलता है, ना हमेशा अच्छा चलता है। अच्छा चल रहा होता है उस वक्त सुख में सुमिरन कीजिए, लोगों की मदद कीजिए। दुख में चल रहा है, पेशेंस रखिए। इंपॉर्टेंट क्या है कि जब आदमी के तकलीफ का टाइम होता है उस टाइम को कैसे आप मैनेज करते हैं, उसमें आप टूट जाते हैं, डिप्रेशन में आपको डायबिटीज हो जाती है, आप सुसाइडल टेंडेंसी हो जाती है, वो सब नहीं होना चाहिए। उसको मैनेज करना आना चाहिए। जिस दिन वो मैनेज कर लिया आपने, तकलीफें खत्म हो जाए। ऐसा ही एक व्यक्ति जो कि आज तकरीबन 28 साल और 2 महीने के हैं। पहले बचपन में इनके एक भाई हुआ करता था। दोनों भाई तकरीबन 2 साल का उनके बीच में फासला था। दोनों ने बचपन साथ में गुजारा। बचपन में तो आपको पता ही कितनी मटर गश्ती बच्चे करते हैं, कितना एंजॉय करते हैं। बचपन बहुत अच्छा होता है। 10-12 साल की उम्र में एक दिन ऐसा आता है कि जिस दिन इनके पिताजी इनके छोटे बच्चे, आज मैं जिनकी बात कर रहा हूं 28 साल 2 महीने के व्यक्ति हैं, इनका जो छोटा भाई था वो जब 10 से 12 साल के बीच में था, इनको आज वो डेट भी याद नहीं है, पिताजी डांट लगाते हैं और डांट सुनने के बाद वो बच्चा घर छोड़ के चला जाता है। आज तक तो वो मिला नहीं है। बड़ा डिप्रेशन में ये खुद भी रहे। पिता को भी हमेशा ये सदमा रहा कि मेरी वजह से मैंने एक भाई भाई का प्यार छीना, मेरी पत्नी है उनके बेटे को छीना, और मैं छोटी सी गलती पर डांट लगाई थी। ऐसी भी डांट नहीं थी कि मैंने उसको कहा कि घर से निकल जा, लेकिन उसने बुरा मान लिया, आज तक वो लौटा नहीं। इस सदमे में पहले पिताजी फिर माताजी दोनों चले गए। ये लड़का इस वक्त सैन होसे में, जिसकी मैं आज बात कर रहा हूं, वो सैन होसे यूएसए में, कैलिफोर्निया में गूगल कंपनी में जॉब कर रहे हैं।
अपनी काबिलियत के अनुसार खूब मेहनत करके अपनी जिंदगी को एक मुकाम तक लेकर गए और आज बहुत सक्सेसफुल अपना काम कर रहे हैं। अकेले हैं, ना कोई बहन है, ना कोई भाई है, ना माताजी है, ना पिताजी है, और अमेरिका में कोई है नहीं, तो अकेले ही रहते हैं। सुबह अपने ऑफिस जाते हैं, वापस आते हैं। कोई हैंकी पैंकी लाइफ नहीं, किसी प्रकार का घूमना फिरना, शराब, फ्रेंडशिप, गर्लफ्रेंड, या ऐसा कोई काम नहीं करते हैं। इनको लगता है कि मैंने बहुत मेहनत की है, बहुत अच्छा मैं पैसा भी कमाता हूँ। इंडियन करेंसी में हर महीने इनकी साढ़े चार लाख रुपए की सैलरी है और कोई शौक नहीं, पैसा खर्च कहां पर करे। इनका ऐसा मन करता बार बार कि मैं सुसाइड कर लूं, क्योंकि अकेले हैं। अब शादी करने के लिए मैं किसको बोलूं कि मुझे कोई लड़की ढूंढ दे मेरे लिए, क्योंकि जब भी मैं सोशल मीडिया में कहीं डालता हूं या ऐसे जो डॉट कॉम शादी और आपको पता ही है सब चीज़ें, वहां जब ये डालते हैं तो वहां पर लोग ये भी पूछते हैं भाई पेरेंट्स कहाँ, कोई भी नहीं है, तो लगता है कि अकेले लड़के ने पता नहीं क्या क्या किया होगा। ऐसी सब चीज़ों में बड़ा दुखी है। और आज इसकी जन्म कुंडलिका का विश्लेषण मैं करूंगा और देखते हैं कि आखिर क्या है इनके graho ka khel. इस वक्त आपकी स्क्रीन पर जो ये चार नंबर की कुंडली है, कर्क लगन की कुंडली है। देखिए लगन को ही रूल कर रहे हैं चंद्रमा। चंद्रमा कौन है? मन और मस्तिष्क के लॉर्ड है। लग्नेश चंद्रमा का टेंथ हाउस में जाना, वो पिता का घर भी है, वो घर हमारे कर्म का भी है। वहां पर चंद्रमा पहले तो बैठे अकेले, ना आगे कोई, ना पीछे कोई, ना साथ में कोई। ये बहुत बड़ा वीक पॉइंट है जिसे हम kemdrum dosh कहते हैं। दुनिया में जितने भी लोग डिप्रेशन के शिकार हुए हैं, पागल हुए हैं, रात रात भर नींद नहीं आती, हमेशा बेचैन रहते हैं, जिन लोगों ने सुसाइड अटेम्प्ट किया है या सुसाइड कर भी लिया है, उनमें ज्यादातर लोगों के चंद्रमा वीक होता है और kemdrum dosh वाले ऐसे लोग ज्यादा होते हैं। अब आज की तारीख में अकेले, क्योंकि चंद्रमा अकेले बैठे हैं, ना आगे कोई, ना पीछे कोई, ना साथ में कोई, तो ये पिता के घर में बने हुए, तो पिता की ही डांट की वजह से वो छोटा भाई चला गया। मैं इसमें विश्वास नहीं करता, हो सकता है ये जाना ही होगा। हम सबको पिता ने बहुत डांटा है, पीटा भी है पकड़ पकड़ के, लेकिन हम तो घर छोड़ के नहीं भागे, क्योंकि वो माता पिता है, उनका अधिकार है, और हमने गलती की है तो हमें सजा मिलनी चाहिए, पनिशमेंट होना चाहिए। सरकार भी देती है, कानून भी देता है पनिशमेंट। तो यहां पर ये टेंथ हाउस आपका बड़ा वीक पॉइंट है। सेवंथ हाउस में विराजित राहु की सातवीं दृष्टि चंद्रमा पर है। यहां पर सूर्य राहु का ग्रहण दोष और सूर्य पिता के कारक है और पिता के ही ग्रहण दोष बना हुआ है सूर्य का, और उसकी लगन पर आपकी दृष्टि ये अकेला कर देता है। केत छुड़ावे खेत, केतु लगन में विराजमान है। ऐसे लोग ज्यादातर परिवार समाज में होते हुए भी अकेले होते हैं। कई बार परिवार के अंदर हमारे पांच सात लोग होते हैं, भाई बहन बच्चे सब होते हैं, लेकिन उन भीड़ में भी अपने आप को सेपरेट रखने का काम कुछ कैरेक्टर लोग करते हैं। वो इस प्रकार के योग वाले ज्यादा लोग करते हैं।
थर्ड हाउस की तरफ चलता है जो भाई का ही होता है। थर्ड हाउस जहां पर छह नंबर लिखे हुए हैं वो भाई का घर होता है, उसके लॉर्ड बनते हैं बुध। वो चले गए रोग भाव में, वो भी बुध मंगल का जड़त्व दोष और साथ में शनि बुध शुक्र मंगल ये चारों की प्लेनेट की पोजीशन साथ में बनी हुई, वो भी रोग भाव में। सिक्स हाउस में टेंथ हाउस के लॉर्ड मंगल, सेवंथ और एट्थ हाउस के लॉर्ड शनि भी विराजमान है और साथ में फोर्थ हाउस और इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड शुक्र के साथ विराजित है। यहां पर भले ही शुक्र बुध का लक्ष्मी नारायण योग बनता है और सिक्स हाउस के लॉर्ड गुरु ट्वेल्थ हाउस में विराजमान है, वो भी वक्री। और ये चारों प्लेनेट का ट्वेल्थ हाउस से कहीं के प्रभाव है। विदेश यात्राओं के घर में ये चले गए तो ये खुद भी बाहर चले गए, वेल सेटल्ड है। यहाँ पर लक्ष्मी नारायण योग और बुध गुरु का परिवर्तन राजयोग भी बन रहा है। शनि मंगल का अंगारक दोष है, वीक पॉइंट है और साथ में सिक्स हाउस में विराजित शनि की दसवीं दृष्टि, सेवंथ हाउस में विराजित राहु की नौवीं दृष्टि थर्ड हाउस पर है भाई के घर पर, जिस वजह से भाई का सुख पूरा नहीं मिल पाया। मां का सुख चंद्रमा ने छीना, पिता का सुख सूर्य ने छीना। जो मां का कारक चंद्रमा kemdrum dosh, पिता के कारक सूर्य का ग्रहण दोष। इसका अर्थ यह कतई नहीं है कि जिसकी कुंडली में ऐसे योग है सबके माता पिता की जल्दी मृत्यु हो जाएगी, नहीं। हो सकता है आपके माता पिता से नहीं बनेगी, माता पिता खुद सेपरेट और डाइवोर्स हो जाए, आप माता पिता से दूर हो जाए, ऐसी कोई भी स्थिति बन सकती है। धन भाव की बात करेंगे जहां सेकंड हाउस लिखा हुआ है और वो कुटुंब का घर होता है, हमारे परिवार का घर होता है। उसके लॉर्ड सूर्य जैसे मैंने बताया सेवंथ हाउस में ग्रहण दोष में बने हुए और लग्न में, लग्न भाव में विराजित केतु की सातवीं दृष्टि भी इस ग्रहण दोष पर, यह भी बड़ा वीक पॉइंट बनता है। वर्तमान में आपको मन और मस्तिष्क के लॉर्ड चंद्रमा की दशा है, दस साल की दशा होती है, उसमें शनि का अंतर है जो 6 अप्रैल 2018 को खत्म हो चुका है। अब आगे बुध की जो चंद्रमा शनि के बाद बुध का अंतर है वो 6 दिसंबर 2019 तक चलेगा। ये बहुत बड़ा वीक पॉइंट है। इस टेंशन और डिप्रेशन में आप अपनी जिंदगी को तबाह करने का पूरा काम कर सकते हैं, लेकिन आपके माता पिता भाई, हो सकता है भाई आपके जिंदा हो, इस कुंडली के अनुसार कमजोर योग बनते हैं, लेकिन उन लोगों की आत्मा को शांति तभी मिल पाएगी, सच्ची श्रद्धांजलि तब होगी जब तुम कुछ अच्छा करके दिखाओगे। अपना परिवार बनाओ, शादी करो जिसके योग 12 अक्टूबर 2018 के बाद बन रहे हैं, और अपना खुद का परिवार बनाकर खुद के बच्चे हों उनके साथ बहुत अच्छी परवरिश करिए। इससे आपका डिप्रेशन कम हो सकता है। अकेले होने से आपका डिप्रेशन बढ़ेगा और आपकी मृत्यु से किसी को कोई लाभ नहीं मिलेगा। जिंदा रहने से आप जो पैसा कमा रहे हैं, अगर आपके पास कोई उद्देश्य नहीं है, आप गरीब बच्चों के लिए करिए, उन भाई बहनों के लिए करिए जिनका परिवार में कोई नहीं, अनाथ बच्चे हैं, उनके लिए भी तो किया जा सकता है। खुद की जिंदगी को बर्बाद करके क्या मिलने वाला दोस्त। नवमांश कुंडली पर बात करते हैं जिससे और स्थिति को क्लियर कर सकते हैं। ये फिर वही कर्क लगन की कुंडली, लेकिन वर्गोत्तम नवमांश बड़ा सुंदर राजयोग बनता है। यहाँ पर लग्नेश बनते हैं चंद्रमा, वो सेकंड हाउस में विराजमान है। काफी तक फिर भी अकेले ही है, चाहे सेकंड हाउस में कोई नहीं, आगे कोई नहीं, पीछे है तो राहु है, वो शेडो प्लेनेट है, इसे हम kemdrum dosh नहीं मानेंगे, लेकिन फिर भी लगभग kemdrum dosh का रिजल्ट आपको मिलेगा। थर्ड हाउस के लॉर्ड यहां पर पुनः बुध बनते हैं, वो विराजमान है फिफ्थ हाउस में, और यहां पर शत्रु राशिस्थ शनि और शत्रु राशिस्थ बुध है। कुछ हद तक भाई का सुख ये कमजोर करते हैं। फिफ्थ हाउस में सेवंथ हाउस और एट्थ हाउस के लॉर्ड शनि के साथ बैठना वीक पॉइंट है। फिफ्थ हाउस के लॉर्ड मंगल का ट्वेल्थ हाउस में जाना षडाष्टक दोष बना रहे हैं और धन भाव सेकंड हाउस के लॉर्ड सूर्य के साथ विराजमान है ट्वेल्थ हाउस में, जिससे आपको धन तो बहुत अच्छा मिलेगा, विदेश में तरक्की भी मिलेगी, परंतु बुध और मंगल का परिवर्तन राजयोग, ये आपकी कुंडली में परिवर्तन सुनने पर तो लोगों को अच्छा लगता है, लेकिन ये थर्ड हाउस का परिवर्तन राजयोग, वो भी मंगल के साथ, शत्रु के साथ, ये आपका बहुत बड़ा वीक पॉइंट है। भाई होता तो भी उससे नहीं बनती। आज बहुत सारे लोगों के भाई जिंदा है, बनती नहीं, एक दूसरे को आंखों से देख भी नहीं पाते, देखना भी पसंद नहीं करते। ऐसे भी लोग हैं। हम लोग दुनिया में बाहर के लोगों से बहुत अच्छे संबंध बनाते हैं, लेकिन अपनों से ही तोड़ते जा रहे हैं। बुध मंगल का परिवर्तन राजयोग और सूर्य मंगल का पराक्रमी योग कुछ हद तक तरक्की के लिए तो बहुत अच्छा माना जा सकता है, लेकिन बहुत अच्छी या परिस्थिति आपकी नहीं बनती है। सेवंथ हाउस में विराजित केतु की नवमी दृष्टि भी भाई के घर पर है और ये केतु सेवंथ हाउस का आपके पति पत्नी के रिश्ते को भी कमजोर करता है। पहले वाली कुंडली में भी पति और पत्नी का जो घर होता है सेवंथ हाउस, वहां ग्रहण दोष था। या फोर्थ हाउस के लॉर्ड शुक्र का सिक्स हाउस में वर्गोत्तम होकर स्वग्रही गुरु के साथ शंख योग बना रहे हैं। ये एक सुंदर राजयोग है जो आपके धन के लिए कुंडली परफेक्ट है, मन और मस्तिष्क के लिए कुंडली बिल्कुल डैमेज है। अगर जीवन में कुछ पाना है तो मेहनत व लगन का होना सख्त जरूरी है, लेकिन जब कोई चीज को खोकर उस चीज के साथ दोबारा हम पाना चाहते हैं तो वह बहुत मुश्किल हो पाता मिलना, उस लिहाज से उस उस ग्रेविटी या उस पोजीशन के साथ वापस नहीं मिल पाती है। आप अपनी दुनिया को अलग बसाइए और इसके लिए 12 अक्टूबर का इंतजार करिए। मैं चाहता हूं कि तुम विशेष साधनाएं करो जो मैं बताने जा रहा हूं, और साथ में योग करो, ध्यान करो, मेडिटेशन करिए, अपने इस जीवन का उद्देश्य बनाइए। मरना कोई उद्देश्य नहीं हो सकता है। इसके लिए मैं कुछ उपाय बता रहा हूं जिससे करिए। आप संपूर्ण कष्ट निवारक एक विशेष साधना होती है उसे करें और साथ में एकल शक्ति कवच गले में धारण करें। शुक्रवार के दिन तीन मुट्ठी चने मछलियों को वहां दिलाए दीजिए और शनिवार पीपल के पेड़ में चमेली के तेल का दीपक प्रज्वलित करके उसमें थोड़ी पीली सरसों और काली मिर्च और दो लौंग डाल दीजिए और कष्ट मुक्ति के लिए प्रार्थना करें। ग्यारह बुधवार पानी वाला नारियल लेकर गणेश जी को अर्पित करें। अगर वह पॉसिबल नहीं है सैन होसे में तो इंडिया में आप किसी को बोल दीजिए या हम आपके नाम से मंदिर में चढ़ा देंगे। और साथ में आपको सवा किलो का पारस शिवलिंग लेकर उस पर रोजाना अभिषेक करना है और रोजाना योग प्राणायाम एक्सरसाइज करो, मस्त रहो, चिंता छोड़ो और चिंतन करो। चिंता ने जाकर चिता से कहा कि तुम तो जिंदा लोग, माफ करेगा, जो चिंता है उससे चिता से कहा कि तुम तो मुर्दों को जलाती हो, लेकिन मैं इंसान को जीते जी ही जला देती हूं। इसलिए जीते जी मत अपने आप को जलाइए, अपने जीवन का उद्देश्य बनाइए। तो यह था इनका जन्म कुंडलिका का विश्लेषण। अगर आप ऐसी या किसी और प्रकार की तकलीफ से गुजर रहे हैं तो मैं करूंगा आपकी समस्याओं का समाधान।
आप हमारे बाकी वीडियोस को यूट्यूब पर जाकर देख सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए जोधपुर संपर्क कर सकते हैं हमारे कार्यालय में। आज के लिए बस इतना ही। मुझे अपनी वाणी को यही विराम देने के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं, प्यार भरा आशीर्वाद।
स्वागत करें महालक्ष्मी का इस अक्षय तृतीया पर अक्षय लक्ष्मी साधना द्वारा। आप भी सौभाग्य प्राप्त कर श्री संपन्न बनना चाहते हैं तो आगामी अक्षय तृतीया के पावन अवसर पर संपन्न करें संपूर्ण भाग्यवर्धक लक्ष्मी साधना, जिसे परम पूज्य Gurudev Suresh Shrimali जी के सानिध्य में आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र के विद्वान पंडितों ने निर्माण कर खोले हैं आप सभी के लिए सुख समृद्धि के द्वार। इस संपूर्ण अक्षय लक्ष्मी साधना में आप पाएंगे प्राण प्रतिष्ठा युक्त अभिमंत्रित पूजन सामग्रियां। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0291-2432625, 9829026625, 8955896625।
संपर्क करें nine seven seven nine eight zero one zero three two eight six two.